ओ हो हो हो, खोया खोया चाँद, खुला आसमान, आँखों में सारी रात जा।
नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का घर बाहर कार्यक्रम में। दर्शकों, महिलाएँ आज हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही है, चाहे सामाजिक हो, आर्थिक हो या फिर राजनीतिक क्षेत्र क्यों ना हो। जी हाँ दर्शकों, कई महिलाएँ ऐसी भी हैं जो अपने आगे की दुनिया में घरेलू उद्योग को लेकर काफ़ी बिजी रहते हैं, वो घरेलू उद्योग करना चाहते हैं। तो दर्शकों, आज हम आपकी मुलाकात एक ऐसी ही महिला से करवाने जा रहे हैं जो कि andaman law college में GUEST LECTURER के रूप में कार्यरत है और आप हैं श्रीमती LINI THOMAS। लिनी जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, कार्यक्रम में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि अब दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर के जो कार्यक्रम हैं वो सोशल प्लेटफॉर्म पर एक्टिव हो चुके हैं, तो आप हमारे इस कार्यक्रम को कहीं भी कभी भी देख सकते हैं। इसके लिए एक्स हैंडल पर जाकर हमें फॉलो करें at D D K underscore Port Blair, like करें हमारा फेसबुक पेज, हमारा फेसबुक पेज है दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर। सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, हमारा यूट्यूब चैनल है दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर। तो लिनी जी, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि आप कहाँ से हैं और आपने अपनी प्रारंभिक शिक्षा जो है वो कहाँ से प्राप्त की है?
अ, मेरा नाम LINI THOMAS है, हम पौंडीचेरी से हैं और मेरा स्कूलिंग वगैरह आधा दिल्ली में हुआ है, बाकी पौंडीचेरी में करे हैं। उसके बाद ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन भी पौंडीचेरी से ही करे हैं।
जी, आपके परिवार में आपके अलावा और कौन-कौन है?
और मेरे परिवार में मेरे हस्बैंड हैं, दो बच्चे हैं, mother in law and other members are there.
जी, लिनी जी, लेक्चरर बनना क्या आपका सपना था?
हाँ, सपना था आ, आ, जैसे ही पढ़ाई ख़त्म किया तो teaching line and research line पे ही गए।
जी।
उसके बाद फिर अपना एक पैशन रहता है, उसको भी फॉलो किया।
अच्छा लिनी जी, जैसे कि आपने कहा कि आप एक लेक्चरर हैं, तो बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते आपका रुझान जो है, आपके जो इंटरेस्ट है, वो किस तरह से बिज़नेस में आई? होम बिज़नेस आपने किस तरह से, मतलब कैसे सोचा कि मुझे अब जो है होम बिज़नेस करना है, इस बारे में हमारे दर्शकों को बताइएगा।
मेरी मम्मी जो है मल्टी टैलेंटेड थी, तो वो हमेशा मेरे को इंस्पायर करी है। तो उनके जो टैलेंट्स वगैरह को इनकलकेट करते हुए छोटे से जो भी देखा है उसको प्रैक्टिस में लेके आया। जब भी टाइम मिला है उसमें इन्वेस्ट किया, तो बेकिंग भी ठीक और फिर सोप मेकिंग, कैंडल्स, वैसे चीज़ों में टाइम इन्वेस्ट करे।
अच्छा अच्छा।
इसीलिए रुचि आया ये सब चीज़ें कि टैलेंट्स को बाहर दिखाने का जो टाइम है ये यही वक्त है जो मतलब it it has to keep going, it should not be within you.
Ji ma'am. जी, तो मैम आपने जैसे कि कहा कि आपने कई सारे बनाने सीखी हैं, तो मैं जानना चाहूँगी कि आपने ये सब जो कोर्स है वो कहाँ से सीखा, कैसे मतलब आपने सीखा?
अगर देखा जाए तो बेकिंग ऑफलाइन सीखा और जो बाकी टाइम है ऑनलाइन में जा बाकी चीज़ों में जो रुचि है उन फील्ड्स में रिसर्च किया।
हम्म हम्म।
रिसर्च करने के बाद ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में सोप्स, कैंडल्स वगैरह के क्लासेस निरंतर लेते रहे, फ्रॉम बेसिक टू एडवांस।
अच्छा, तो ये ऑनलाइन क्लास मैम आपने कब लिया?
ये जो कोविड के दौरान जो टाइम मिला तो वो टाइम को किस तरह यूटिलाइज़ कर सकते हैं घर में बैठ के, तो उस वो जो टाइम को यूटिलाइज़ करने के लिए जो आइडियाज़ मिले, तो ये सोप मेकिंग बहुत अच्छा इंसाइट था।
हम्म हम्म।
तो वो जो फ्यू डेज़ के क्लासेस थे उसमें जो basic classes melt and pour, फिर कोल्ड प्रोसेस सोप्स, उस सब के जो एडवांस क्लासेस भी अटेंड करे, फिर स्लोली उसको प्रैक्टिस करते रहे। फिर वो जब एक सक्सेस लेवल में आया तो फिर लॉन्च करने का जो आइडिया आया, वही है जो बिजनेस, होम बिजनेस को लेके आने का मेन आइडिया।
हम्म हम्म। जी मैम, कोविड समय ही ऐसा था जो हम सबको जीना सिखा दिया मैम।
हम्म।
अ, उस समय जिन लोगों ने बिज़नेस स्टार्ट किया वो जो है अब तक चलता आ रहा है और कई लोगों ने जो है उससे आजीविका भी कमाना शुरू कर दिया है।
हम्म।
मैम जैसे कि आपने कहा कि आप कैंडल्स वगैरह सब आपने बनाना सीखा, तो हम जानना चाहेंगे कि इसके आप प्रोसेसिंग थोड़ा बता सकते हैं कि किस तरह से बना सकते हैं? सभी प्रोडक्ट्स के बारे में अगर हम आपसे जानना चाहें तो शायद कार्यक्रम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन आप थोड़ा बहुत हमारे दर्शकों को बताइएगा कि किस तरह से बनाती हैं आप।
कैंडल्स बोलने से बहुत टाइप के कैंडल्स हैं, जैसे कि पैराफिन टाइप है, सोया वैक्स है। तो हर वैक्स को वर्क करने का रीति मेल्टिंग पॉइंट सब कुछ अलग है। तो मुझे थोड़ा सा इको फ्रेंडली चीज़ें पसंद है, तो मेरा ज़्यादा interest after learning paraffin wax के बारे में, तो हम सोए वैक्स में रिसर्च करके फिर उसमें क्लासेस लिया। तो उसमें जो प्रोडक्ट्स जो बनाए तो वो जब यूज़ करेंगे तो वो हम लोग की इकोलॉजी इकोलॉजिकल बैलेंस भी मेंटेन करता है। तो इसीलिए उसमें ज़्यादा रुचि हुआ।
हम्म।
उसमें जो कस्टमाइज कैंडल्स, जब जैसे कोई एनिवर्सरीज़ हो, बर्थडेज़ हो या कोई भी कोई भी ओकेशन हो, गिफ्ट देने के लिए जब ऑर्डर्स आते हैं तो आफ्टर 76 डिग्री उसको फ्रेगरेंस या जो भी आपको ऐड करना है वही टाइम में ऐड करने के बाद आपको उतार के रख के उसके बाद डिफरेंट मोल्ड्स में डालेंगे। मोल्ड्स में डालने के पहले वो मोल्ड्स अच्छे से क्लीन रहना चाहिए और विक्स वगैरह पहले ही आपको आ, आ, लगा के रखना ज़रूरी होता है, because एक बार वैक्स अगर मेल्ट हो गया वो जल्दी ही सेट हो जाता है, इसलिए वो टाइम मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अच्छा।
तो आप पोर करके रख देते हैं, 24 फोर आवर्स के लिए उसको रेस्टिंग के लिए रख देते हैं, फिर नेक्स्ट डे डीमोल्ड करके उसका उसका आपको शेप मिल जाता है। तो इसी
अच्छा, तो कितना समय लगता है मैम इस प्रोसेस में?
हर एक मो, मोल्ड में जब पोर करते हैं तो हर एक मोल्ड को रेस्टिंग टाइम 24 आवर्स देना पड़ता है,
अच्छा, 24 आवर्स, हाँ हाँ। तो इसे सेट होने में भी टाइम लगता है।
तभी जाके सेट हो जाता है, तभी जाके सेट होता है, नहीं तो वो ब्रेक हो जाता है in between, in the middle. अगर हरी भरी में निकाल रहे हैं तो कभी भी वो एक मास्टरपीस नहीं बनता, ब्रेक हो जाता है।
अच्छा अच्छा।
वो initial only through practice it comes.
तो आपने इसी कोर्स को क्यों चुना? इसके पीछे मतलब कुछ था कि मैं नहीं, मुझे ये ऑर्गेनिक और इको फ्रेंडली चीज़ों को ही अपनाना है। जी हाँ।
हाँ, इसी इसीलिए क्योंकि इसी इसीलिए सोया वैक्स पे ज़्यादा कंसंट्रेट करे हैं, क्योंकि rather than paraffin wax which is not easily available.
अच्छा।
ये जो कस्टमाइज जो चीज़ें हैं यहाँ मार्केट में उतने इजीली अवेलेबल नहीं है और इसके डिमांड्स बहुत हैं। लोगों लो, लोग बहुत टाइप के चीज़ें जब हैम्पर पैक्स में यूज़ होता है उसमें ये सब चीज़ें इंक्लूड करके देते हैं तो उन उसका वैल्यू बढ़ता है और और इसीलिए इसमें ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कर, करने का जो इच्छा हुआ। And candles specially different types के हैं, सिर्फ ये जो मास्टरपीसेस बनाना सिर्फ नहीं है, लोशन कैंडल्स बना सकते हैं बना सकते हैं इन उसमें जो ऑयल्स बटर्स ऐड करके जो कि हम लोग आ, उसको गर्म करके फिर स्किन में डाल के उसको मसाज की तरह यूज़ कर सकते हैं।
जी।
फिर एरोमाथेरेपी कैंडल्स वगैरह जो बना रहे हैं उसमें भी आपको रूम का जो मूड स्विंग चेंज कर सकते हैं, उसके लिए भी यूज़ होता है।
अच्छा। अच्छा मैम, आप आपने जितने भी इंग्रेडिएंट्स बताया है वो सारे क्या मार्केट में आपको इजीली मिल जाते हैं?
नहीं मिलते, यहाँ नहीं मिलते हैं, वो सब बाहर से लेके आना पड़ता है। कुछ हर्ब्स वगैरह जो भी चाहिए होता है, ऑयल्स वगैरह कुछ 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 यहाँ मिल जाते हैं, उसको यूज़ करते हैं।
अच्छा तो अब मैं जानना चाहूँगी कि अ, मैम जैसे कि आपने लर्न किया उसके बाद आपने बनाना सीखा, तो मतलब अब तक आप क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपने अ, बनाना सीखा है, इस बारे में हमारे दर्शकों को बताइएगा। क्या-क्या बना लेती हैं आप?
सोप्स वगैरह बना लेते। पहले सिर्फ मेल्ट एंड पोर सोप्स बनाती थी, उसके साथ अभी कोल्ड प्रेस सोप्स भी बनाना शुरू कर दिया है। उसके बाद फिर कस्टमाइज सोप्स बनाया है इन डिफरेंट शेप्स।
हम्म हम्म।
उसके उसके साथ साथ जैसे कि टी लाइट कैंडल्स में भी वेरिएशंस लेके आए हैं, what water candles से लेके स्नोफ्लेक कैंडल्स, एनी ओकेशन को ब्राइटन करने का जो आइडियाज़ है उस उसमें वर्क किया है।
अच्छा, तो हम इसके बेनिफिट्स के बारे में जानना चाहेंगे मैम। ये किस तरह जितने भी आप प्रोडक्ट्स तैयार करती है, ये किस तरह बाकी जो मार्केट में प्रोडक्ट्स मिलते हैं, ये किस तरह इससे डिफरेंट है, इस बारे में हमें थोड़ी जानकारी दें।
पहला चीज़ है सोप्स में ये कमर्शियल और आ, जो नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना जाता है उसमें बहुत स्किन स्किन फ्रेंडली एंड जो नरिशमेंट मिलता है स्किन को और हेल्दी रखता है, ड्राइनेस से बचाता है। जैसे कि कस्टमाइज़ बना रहे हैं, कस्टमाइज़ बनाने के टाइम हर एक कस्टमर के नीड के हिसाब से बनाया जाता है, ऐसा नहीं है कि बल्क में बनाया जाता है।
हम्म हम्म।
तो एज़ पर दी ऑर्डर चीज़ें हर्ब्स जो रिक्वायरमेंट है वो ऐड किया जाता है, फिर ही बनता है। तो it the level of purity and addition of herbs makes it more special.
Ji ma'am, जैसे कि आपने प्रोडक्ट्स को बना लिया, आपने लर्न भी किया, प्रोडक्ट्स बना लिया, उसके बाद जो है आप मार्केटिंग की बारी आती है, तो क्योंकि हम प्रोडक्ट्स तो बना लेते हैं लेकिन मार्केटिंग बहुत ही ज़रूरी है, तो जब तक मार्केटिंग नहीं होगा तो हम इनकम हमें इनकम नहीं होगा। तो अब हमें मार्केटिंग के बारे में बताइएगा किस तरह से आप लोगों तक आप पहुंचाती है इस बात को।
मार्केटिंग में पहला चीज़ है कि सोशल मीडिया ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, स्पेशली थ्रू व्हाट्सअप।
जी।
तो जो भी कॉन्टैक्ट्स है सभी सभी को इन्फॉर्मेशन मिल ही जाता है। तो जो इंटरेस्टेड रहते हैं वो मैसेज करते हैं या क्वेरी पूछते हैं, तो इनके एक एक के क्वेरीज को क्लियर करते हैं, क्या क्यों ये इम्पोर्टेंट है वगैरह। तो उसके बाद जब ऑर्डर्स आना लग आने लगता है, अभी जैसे रिटर्न गिफ्ट्स में बर्थडे रिटर्न गिफ्ट्स वगैरह सब चीज़ों में सोप्स वगैरह पूछते हैं, तो उस टाइम जो है ऑर्डर्स बिकम्स मोर।
अच्छा।
सोप्स है हर दिन आ, का ऑर्डर नहीं है, तो वो आ, महीने में it goes slow.
जी।
तो कस्ट कस्टमर के नीड के हिसाब से बनाया जाता है, स्मॉल बैचेस में बनाया जाता है। तो मार्केटिंग ऐसे कस्टमर्स को फोकस करते हैं जो कि ये प्रोडक्ट के वैल्यू को समझते हैं और यूज़ करने के बाद सेटिस्फाई होते हैं, उसी के बाद ही लेते हैं।
जी, आप कितना अर्न कर लेती हैं मैम?
इसमें Ten thousand to fifteen thousand तक हो जाता है।
जी, चलिए ये भी बहुत बड़ी बात है।
It depends on the season.
हम्म हम्म।
अभी दिवाली और हम लोग का जो क्रिसमस वगैरह न्यू ईयर में ज़्यादा सेल्स होता है।
अच्छा, इसकी जो कॉस्ट है वो अफोर्डेबल है, हम अफोर्ड कर सकते हैं हम सभी?
हाँ, कर कर सकते हैं।
अच्छा मैम, जो लोग इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, जो भी कस्टमर्स आपसे जुड़े हुए हैं, तो उनके फीडबैक्स क्या हैं?
फीडबैक्स पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी आ रहा है, तो उसको बैलेंस करते हुए, नेगेटिव इसलिए क्योंकि उसमें जो इम्प्रूवमेंट्स जो बता रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है कि जिस तरह आगे और ऐड करने से और बेहतर कैसे हो सकता है।
हम्म हम्म।
कभी-कभी पहले तो सबसे पहले ये चीज़ें यूज़ करने के पहले पैच टेस्ट करने बोलते हैं, तो कोई भी चीज़ यूज़ करने के पहले वो वो एडर करने के बाद ही इसको यूज़ करने का जो कॉशन देते हैं, चाहे वो कैंडल्स हो, चाहे वो सोप्स हो या कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट्स हो।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो उसके बाद जो उसके बाद जो कमेंट्स आते हैं उसको पॉजिटिवली लेते हुए आज यहाँ, हाँ, आ, आज यहाँ तक पहुँचे हैं।
आगे और बेहतर करने की कोशिश। जी, चलिए मैम, बहुत अच्छी बात है। मैम अगर हाँ लिनी जी, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो आपके रेगुलर कस्टमर्स हैं तो उनके लिए कुछ डिस्काउंट्स वगैरह होता है? क्योंकि शॉप्स वगैरह में होता है कि कोई फेस्टिवल होता है तो डिस्काउंट होता है, सेल होता है, तो आपके रेगुलर कस्टमर्स के लिए आप किस तरह डिस्काउंट देती हैं?
हाँ, जनरली जब बल्क ऑर्डर्स रहता है उसमें डिस्काउंट्स दिया जाता है और बाकी उसमें इंडिविजुअल में दिया देना मुश्किल हो जाता है क्योंकि हर चीज़ कस्टमाइज़ करने के वजह से उसमें जो इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं उसकी प्योरिटी को रखते हुए उसमें हर एक प्रोडक्ट में डिस्काउंट देना मुश्किल है।
जी, मतलब बल्क में ही आप जो है देते हैं।
हम्म।
अच्छा लिनी जी, अ, कहते हैं कि हर एक हुनर के लिए हमें एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है, चाहे वो सिंगिंग हो, डांसिंग हो या फिर किसी भी चीज़ के लिए। तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस दौरान क्या आपको ऐसा कोई प्लेटफॉर्म मिला जिससे आप जो है पब्लिक से जुड़ सके और ये प्रोडक्ट के बारे में आपने बताया, ऐसा कोई अ, आपको प्लेटफॉर्म मिला?
अभी ये स्किन केयर प्रोडक्ट्स के तो प्लेटफॉर्म अभी बोलने से जो घर से जो बिज़नेस कर रहे हैं उसी से चल रहा है।
जी।
बाकी प्लेटफॉर्म जब जैसे कि जो भी मेला लगता है व्हेनेवर वो कॉल फॉर करते हैं तो अटेंड करते हैं।
जी, आपने जैसे अ, मेला के बारे में बात की है तो अ, इस तरह के एग्जीबिशन मतलब कब आपने एग्जीबिशन में इस तरह के आइटम्स को रखा है?
हाँ, अभी जो है सोप्स और स्किन केयर को नहीं रखा है, इसके पहले मेला हुआ था which is related to baking.
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
Baking जिस जिसमें मिलेट्स वगैरह के जितने नाइन प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले किया था, बहुत अच्छा रिस्पांस था, बहुत अच्छा सपोर्ट पब्लिक का मिला है।
अच्छा, बेकिंग।
उससे बहुत ऑर्डर्स का जो गेन हुआ है एंड अवेयरनेस भी क्रिएट हुआ है कि ऐसे चीज़ें बन भी रहे हैं करके, हेल्दी ट्विस्ट।
अच्छा। जी। इसके अलावा मैम और आप क्या-क्या बना लेती हैं?
इसके अलावा अभी जैसे कि पेट फ्रेंडली प्रोडक्ट्स पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, जो कि हम लोग के पेट्स को मैदा वगैरह नहीं दे के उनको हेल्दी चीज़ें, जैसे कि या तो फिर ग्लूटेन टॉलरेंट पेट्स हैं तो उनके लिए क्या डाइट से केक बना सकते हैं, चूज़ कैसे बना सकते हैं, उस पे कंसंट्रेशन अभी चल रहा है।
हम्म हम्म। जी मैम, फ्यूचर में आपकी कोई मतलब योजनाएं हैं, कोई प्लानिंग है आपके कि इस उद्योग को लेकर आप आगे चलना चाहती हैं?
हाँ। हाँ, एक यूनिट खोलना है जहाँ की ये सारे जो होममेड प्रोडक्ट्स को बना सके एंड जो मार्केट के डिमांड को मीट मीटअप कर सके
जी।
और with along with all machineries.
अच्छा लिनी जी, अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जैसे कि आपने बताया कि आप ये सब जो है बना लेती हैं, इसे बनाने में समय कितना लगता है, इस बारे में हम थोड़ा सा जानना चाहेंगे, क्योंकि आप जो है एक लेक्चरर भी हैं, तो आप कितना समय देती हैं आप अपने कॉलेज में?
कॉलेज में सुबह से दोपहर तक।
अच्छा, तो आपको ये जो होम बिजनेस है इसे चलाने के लिए, मतलब आप इसे फोकस करने के लिए आप कैसे समय दे पाती हैं?
जो समय जो है सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स रहता है, इसको डिवाइड कर देते हैं।
जी।
आफ्टर कॉलेज जो ऑर्डर्स आते हैं या वर्क करना होता है उसके हिसाब से घर के कामों को भी सेटल करके उसके बाद लेट नाइट या अर्ली मॉर्निंग में ये हम लोग ये जो प्रोडक्ट्स हैं उसके प्रोडक्शन पे और पैकिंग पे कंसंट्रेट करते हैं। और जो समय जितना लगता है, समय बोल जितना भी दो कम ही रहता है।
कम ही रहेगा।
एक्चुअली एक प्रोडक्ट को आप देखेंगे बन के आने में ट्वेंटी फोर आवर्स लगता है, बनने में वो जो प्रोसेसिंग है दो तीन घंटा का प्रोसेसिंग है, मेल्टिंग वगैरह, पोरिंग, उसको स्टेडी रखना कि वो गिरे ना, वो सब चीज़ें जो है उसका ध्यान रखना रखना। So around about five to six hours तो लग ही जाता है ये ये चीज़ें जब तक वो थोड़ा सा स्टडी हो।
जी। जी। आप प्रोडक्ट्स को बनाकर स्टॉक में रखती हैं या फिर ज़रूरत के अनुसार जो है आप तभी रेडी करती हैं?
कस्टमाइज ऑर्डर्स ले रहे हैं तो सिर्फ जब ज़रूरत होता है तभी बनाते हैं।
अच्छा, तो इस उद्योग में आपके अलावा और इस कोई सपोर्ट करता है आपको, कोई हेल्प करता है?
हाँ, पैकिंग वगैरह में आ, आ, एक लेडी है जो हेल्प करते हैं और फिर मेरे बच्चे भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं इस सब प्रोडक्ट्स में, पैकिंग वगैरह सब सब में।
जी, तो शुरुआती दिनों में आपको किस तरह के चैलेंजेस फेस करने पड़े इस बिज़नेस को लेकर?
जब स्टार्ट किए थे बहुत सारे बैचेस को फेंकना पड़ा बिकॉज़ टूट जाते थे, फिर से उस पर वो रीवर्क करना पड़ रहा था। तो बहुत ही पेशेंस पेशेंस बहुत ज़्यादा चाहिए बिकॉज़ बना जैसे ही सोचते हैं वैसे नहीं बनता। कभी कभी हो जाता है कि टेम्परेचर वेरिएशन के वजह से सोप भी हो, कैंडल्स भी हो, बनता नहीं, क्रम्बल हो जाता है, तो उसमें रीवर्क करना पड़ता है।
अच्छा।
तो मतलब जितना समय आप दिए उससे डबल देना पड़ता है। नेक्स्ट डे फिर से आपको रेडी करना पड़ता है अपने आप को कि फिर से काम करें।
जी, मतलब शुरुआती दिनों में मतलब किस तरह से जो है प्रोडक्ट्स आप बहुत सारे ख़राब भी हुए होंगे, लेकिन फिर भी आपने जो है बार-बार कोशिश की, हिम्मत नहीं हारा है आपने।
हम्म। नहीं हारा।
जी बिल्कुल। लिनी जी, आजकल जो है सोशल मीडिया बहुत ज़ोरों पर है। हमारी कई सारी महिलाएं ऐसे हैं और पहले के समय में जो महिलाएं थी वो ज़्यादातर जो है अपने आप को बिज़ी रखती थी, घर पर बिज़ी रखती थी, वो स्टिचिंग वगैरह करती थी या फिर कुछ भी बेकिंग आइटम बनाती थी, वो घर से बाहर निकल कर जो है ये सब करती थी। लेकिन आजकल पहले के मुकाबले देखने को मिला है कि महिलाएँ जो है वो ज़्यादातर अपना जो टाइम है स्पेंड मोबाइल पर करती हैं। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, इस बारे में आपके क्या विचार हैं?
इसके बारे में ये बोलना है कि आप हर चीज़ के लिए टाइम अलॉट कर दीजिए, लेकिन आप जो टाइम अलॉट कर रहे हैं वो आपको यूटिलिटी वैल्यू देता है कि नहीं, ये भी देखना है। मोबाइल हमेशा अच्छा ही होता है, उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अपने आप को डेवलप करने का जो थिंकिंग है वो हर लेडी अपने आप को इक्विप्ड रखना है, तभी जाके ये जो एडवांसमेंट टाइम में आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
जी हाँ, अपने आप को मतलब बिज़ी रखना है, कुछ ना कुछ हर समय जो है हमें लर्न करना है।
हम्म।
जी हाँ, अगर हम कुछ सीख पाएंगे तो अपने लिए और अपने परिवार के लिए आजीविका कमा सकेंगे। लिनी जी, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि कई सारे यंगस्टर्स हैं और पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, कॉम्पिटिशन्स बहुत ज़्यादा है, तो किस तरह से हम ये होम बिजनेस को एज अ करियर के रूप में ले सकते हैं?
पहला चीज़ है या अनएम्प्लॉयड लोगों को ये सोचना है कि उनके इंटरेस्ट क्या है और उनके जो माइंड्स को इस तरह सेट करना है कि उनको वर्क करने के लिए उनको प्रेरित होना है।
हम्म हम्म।
जब तक वर्क नहीं करेंगे तब तक कुछ पाने का संभावना नहीं है। और वर्क करने के टाइम जो है नेट रिज़ल्ट पे ध्यान नहीं देना, आपके वर्क पे काम जो टाइम जितना आप दोगे उसी से ही आपका जो फाइनल रिज़ल्ट है, और हार नहीं मानना है।
जी बिल्कुल। तो आप महिलाओं को किस तरह से टिप्स देंगे कि वो ऐसे छोटे-छोटे जो है टिप्स को अपनाकर किस तरह से वो होम बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं?
और आ, मेरा यही रिक्वेस्ट है कि patience, patience, dedication and continuous work.
हम्म हम्म।
एक दिन करके नहीं रुकना है, हमेशा ही इस सोच में चलना है कि इम्प्रूवमेंट करते ही रहना। हर दिन इम्प्रूव करोगे तो फाइनली नेट रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा ही होगा। ये ये जो सोच है, अपने में जो कॉन्फिडेंस है, वो पहले लेके आना है, उसके बाद अपना काम काम पे वो दिखाना है।
जी, इन सब के लिए आपको आपकी फैमिली जो है किस तरह से सपोर्ट करती है?
मेरी फैमिली पूरी तरह मेरे को सपोर्ट करते हैं कि जो भी सीखना चाहते हैं, जो भी जैसे भी काम करना चाहते हैं, वो सारे चीज़ों में फुल फुल ऑन सपोर्ट है। जैसे बच्चे बच्चे बच्चों का फुल उनके जो आइडियाज़ हैं इस वर्क में इम्प्लीमेंट किया जाता है कि क्या वेरिएशंस लेके आने से मार्केट में और अच्छा फीडबैक मिले।
जी, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपके शौक़ क्या-क्या हैं? आप खाली वक्त में क्या-क्या करती हैं?
मेरा शौक़ है कि गार्डनिंग।
हम्म।
गार्डनिंग इसलिए पसंद है कि हम जो प्रोडक्ट्स बना रही है उसमें से जो जो चीज़ें यूज़ कर रही है, जैसे नीम हो, एलोवेरा हो, हाइबिस्कस हो, वो सब मेरे गार्डन में ही हो, तो मेरे को कहीं दूर और भागने का ज़रूरत नहीं है। तुलसी हो, तो उस सब चीज़ों में कंसंट्रेट करते हुए गार्डनिंग को और अच्छे तरह से लेके जाने में प्रेरित हुए ये हॉबीज़।
जी। अ, मैम अभी ह- हमें ये बताइएगा कि ये जो प्रोडक्ट्स है वो किस तरह से अ, हमें ह्यूमन बीइंग को किस तरह से बेनिफिट्स देते हैं, इस बारे में हमारे दर्शकों को थोड़ा बताइएगा।
हाँ। जो सोप सोप्स वगैरह है वो हमारे स्किन को क्लियर और नरिश करता है, क्योंकि ऑयल्स वगैरह डाला जाता है, हर्ब्स है, और स्पेशली हम ये अवॉइड करती है कि कलर्स ना ऐड करें।
हम्म, हम्म।
कलर्स के जगह में जैसे हम लोग ऑरेंज है, ऑरेंज पील है या बीटरूट है, वो सारे चीज़ें ऐड करने से उसका जो बेनिफिट स्किन में हो वो उसी से that difference will come after using it slowly.
अच्छा। तो कलर्स के जगह पर आप क्या-क्या यूज़ करती हैं?
जैसे ऑरेंज पील यूज़ कर लिया, बीटरूट पाउडर यूज़ किया, कैरेट पाउडर यूज़ किया, हाइबिस्कस पाउडर्स, रतजोड़ यूज़ किया, मंजिस्ता यूज़ कर लिया, सारे हर्ब्स जो अंडमान में जो सिनोनम मिलता है, पिपली वगैरह मिलता है, उससे ऑयल्स बना लिया। तो ये सारे चीज़ें जो इजीली अवेलेबल है, specially coconut virgin oil is available, तो वो सबको इस प्रोडक्ट्स में इंट्रोड्यूस किया है, सो that उसके जो गुण हैं वो यूज़ करने के मतलब तुरंत नहीं पता चलता, स्लोली स्लोली पता चलता है।
अच्छा।
एज एक एक कस्टमर को अपने आप पहली बार लेंगे, फिर वो मांग के फिर से अगले महीने फिर से लेते हैं, इस तरह।
जी, अगर कोई इस बिज़नेस से जुड़ना चाहे, करना चाहे, तो वो किस तरह से अ, कर सकता है? स्टार्टिंग किस तरह से कर सकता है वो?
स्टार्टिंग कोई भी बिज़नेस करने के पहले आपको एक आइडिया होना चाहिए उस आइडिया पे पहले वर्क करना, वर्क करने के लिए अच्छे से रिसर्च करना और learning, learning is the best thing.
हम्म, हम्म।
जब आप लर्न कर लोगे उसको फिर प्रैक्टिस में लेके आना, प्रैक्टिस में लेके आने के बाद उसको प्लान करिए कि उसको मार्केटिंग कैसे किया जाए, वो बहुत ज़रूरी है। Because learn करके प्रैक्टिस करने के बाद अगर आपके समा आपके जो आइटम्स हैं जो बनाए हैं वो अगर सेल्स नहीं होगा, वो आपको आ, आपको it will put you down. So instead of that keep working, have a very clear cut plan.
एक प्लानिंग होनी
प्लानिंग होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर इसमें आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है।
जी, आपने जो है स्टार्टिंग कहाँ से की और आप आज कहाँ पर हैं इस बिज़नेस में?
हाँ, स्टार्टिंग मेरे जो है लर्निंग प्रोसेस से ही हुआ है, कोविड के टाइम से स्टार्ट किया था ये सब जो है। और उसके पहले से जो बेकिंग बेकिंग से शुरू किया था और आज बहुत ही अच्छे लेवल में जा रहा है। डिमांड्स बहुत ज़्यादा है for customise cakes, chocolates and soaps and handmade products. Artisans को जो हाथ से बनाए वाले प्रोडक्ट्स के हमेशा ही डिमांड रहता है।
जी बिल्कुल, क्योंकि वो इको फ्रेंडली चाहते हैं, ऑर्गेनिक चाहते हैं।
हाँ,
कितने कस्टमर्स हैं जो अब तक इससे जुड़ चुके हैं?
अभी तक मोर देन हंड्रेड।
अच्छा, तो ये जो है हमेशा इनकी नीड्स रहती है।
हाँ।
अच्छा, तो लिनी जी, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो महिलाएं घर पर ऐसी बैठी रहती हैं और जिन जिन क्वालिफिकेशन भी जो है बहुत कम होती है उनकी, तो वो महिलाएं किस तरह का बिजनेस करें जो अपने लिए थोड़ी मोड़ी आजीविका कमा सके?
हाँ, तो इसमें सोप मेकिंग में ज़्यादा क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। आपको नहीं नहीं, आप हैंडमेड के प्रोडक्ट्स हैं तो आप छोटे से एक मेल्ट एंड पोर ब्रिक से ही स्टार्ट कर सकते हैं।
इसमें बड़ी बड़ी मशीन लगती है, ये सिर्फ हैंडमेड है।
उसको आप मेल्ट करना जो प्रोसेस है, कितने देर तक मेल्ट करने से कब उसको स्टॉप करना, कब उसको पोर करना, तो इस ये चीज़ें इवन बहुत ज़्यादा एजुकेशन नहीं होने से भी हो जाएगा, कोई भी कर सकेगा, बस एक चाह होना चाहिए।
जी जी, क्योंकि जहाँ चाह होती वहीं राह होती।
यस।
लिनी जी, इस कार्यक्रम के माध्यम आप हमारे दर्शकों को, हमारी महिलाओं को क्या संदेश देना चाहेंगी?
मेरा यही संदेश है कि आप हमेशा ही जो लर्निंग प्रोसेस को स्टॉप मत करिए। तो और अपने जो इच्छाएं हैं, जैसे अगर आप में कोई टैलेंट है, आप उसके बारे में वर्क करिए और उस उसके साथ उसको स्किल को अपग्रेड करिए और फिर प्रैक्टिस करिए और फिर उसको इम्प्लीमेंट करिए उस आइडिया को, तभी जाके बिजनेस बहुत आगे जाएगा।
जी लिनी जी, आप इस कार्यक्रम में आए, हमारे दर्शकों को, हमारी महिलाओं को आपने बताया कि किस तरह से खाली वक्त को यूटिलाइज़ करके जो है हम होम बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और उससे अपने परिवार और अपने लिए आजीविका कमा सकते हैं। कार्यक्रम में आने के लिए, समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद।
दर्शकों, समय हम सबके लिए बहुत कीमती होता है। केवल सपने देखने से हमारे सपने साकार नहीं होंगे, इसके लिए हमें कड़ी मेहनत और लगन की आवश्यकता है। तो अब चलने से पहले मैं आप सभी से पुनः कहना चाहूँगी कि अब दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर के जो कार्यक्रम हैं वो सोशल प्लेटफॉर्म पर एक्टिव हो चुके हैं, तो आप हमारे इस कार्यक्रम को कहीं भी कभी भी देख सकते हैं। इसके लिए एक्स हैंडल पर जाकर हमें फॉलो करें at D D K underscore Port Blair, like करें हमारा फेसबुक पेज। हमारा फेसबुक पेज है दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर। यदि आप इस कार्यक्रम को दोबारा देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल। हमारा यूट्यूब चैनल है दूरदर्शन केंद्र पोर्ट ब्लेयर। यदि कार्यक्रम संबंधी कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें लिखकर भेज सकते हैं। हमारा पता है दूरदर्शन केंद्र Port Blair, A I R road, Dilanipur, head post seven four four one zero two. आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है H O P D D K Port Blair at Gmail dot com. तो दर्शकों, घर बाहर के अगले अंक में एक नए अतिथि के साथ आपसे पुनः होगी मुलाकात। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।